हाय फ्रेंड्स, मैं नीतू। आज बनाएँगे करेला परवल आलू की फ्राई। जिस दिन मुझे सब्ज़ी बनाने का मन नहीं करता ना, मैं ऐसे ही करती हूँ कभी कभी देखिए निष्ठा आ गई थी, मस्ती कर रही थी, बोल रही थी मम्मा मैं भी वीडियो में आऊँगी। देख लीजिए कैसे मस्ती कर रही है, आ रही है जा रही है बार बार, फिर आ गई। इस वजह से मैं इसको नहीं कट की वीडियो को। देख लीजिए कैसे मस्ती कर रही है। <laughs> बच्चे कितने स्वीट होते हैं ना। अब कट करेंगे सारे वेजिटेबल को। करेला को देखिए ऐसे गोल गोल काटेंगे। सबको काट लिया मैंने। परवल को ऐसे लंबा लंबा काटेंगे और आलू को भी वैसे गोल गोल काटेंगे और करेला को भी गोल गोल काटेंगे। पकने में आसान होता है वैसे काटने से। देखिए कॉर्न पाउडर दे रही हूँ मैं, दो बड़े चम्मच कॉर्न पाउडर। आप बेसन भी मिला सकते हैं या चावल भी पीस के मिला सकते हैं, जो भी हो आपके पास कुछ भी दे सकते हैं। नमक एक चम्मच अपने स्वाद के अनुसार, लाल मिर्च छोटा चम्मच में हाफ चम्मच, धनिया पाउडर हाफ चम्मच, छोटा चम्मच में हाफ चम्मच ही, जीरा पाउडर, सब्जी मसाला, सब्जी मसाला एक चम्मच, छोटा चम्मच में ही, जीरा पाउडर हाफ चम्मच, हल्दी एक चम्मच। अब मिक्स करेंगे सारे को, थोड़ा थोड़ा पानी दे के मिक्स करेंगे, एक ही साथ पानी नहीं डालना है वरना वो गीला हो जाएगा, अच्छा नहीं बनेगा। सारे को मैंने मिक्स कर लिया। अब फ्राई करेंगे। फ्राई करने में क्या करना है ना, जो भी देना है एक ही साथ देना है। जैसे परवल दे रही हूँ तो परवल ही देना है, ये नहीं कि परवल दो दे दूँ आलू दो दे दूँ तो ऐसे में नहीं, अच्छा नहीं होता है पकने में। आलू पहले पक जाएगा, परवल बाद में पकता है, तो वैसे ही थोड़ा दिक्कत होता है। इसीलिए एक, एक साथ सारे वेजिटेबल को मिला के दें। परवल तो परवल ही, मिक्स करके ना दें। अब आलू दे रही हूँ, देखिए आलू ही दूँगी अभी, पूरे में आलू ही दूँगी। वैसे ही बारी बारी करती हूँ, एक बार परवल, एक बार आलू, एक बार करेला, ऐसे मिक्स करके एक एक बार करके सबको निकालती हूँ तो अच्छा रहता है। अब आलू हो गए थे, अब करेला डालूँगी। सारे एक समान पक जाते हैं ना, सारे एक होते हैं तो इसी वजह से अच्छा होता है। ऐसा ही आप भी कीजिए। अब करेला डाल रही हूँ।
अपना बहुत ही ख्याल रखिएगा फ्रेंड, अभी बहुत ही मौसम ख़राब चल रहा है, बाहर की हवा जहरीली है, क्या बोलें। बट नेगेटिव नहीं होना है, पॉजिटिव रहना है। किसी को हो भी जाए तो अच्छे हो के आना है, ये नेगेटिव नहीं होना है। मैंने सारा हो गया था, मैं सारा निकाली थी। देखिए परवल, आलू, करेला। देखिए मेरी वीडियो आप लोगों को अच्छी लगती है तो Mere channel को Subscribe, video को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। Thank you friends.